स्वारा भासकर जो की एक Indian actress है and is often known to be a critic of the Indian government उन्होंने शादी कर ली है और ये शादी की है उन्होंने Special Marriage Act के अंदर उनका ये कहना है कि ये जो act है ये बहुत ही helpful है और important है क्योंकि ये couples को right देता है, right to love, right to choose their life partner and right to marry स्वारा भासकर ने फाहद एहमद से शादी की है who is the president of the Samajbadi Party of the Maharaj and Mumbai और क्योंकि स्वारा भासकर और फाहद दोनों ही different religion के हैं इसलिए it was very difficult for both of them to get married under our personal laws इसलिए उन्होंने चूज किया Special Marriage Act को आज ही हमारे वीडियो में हम समझेंगे कि Special Marriage Act क्या है, क्यों वो important है और कैसे आप उसके अंदर शादी कर सकते हो लेकिन सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि ये जो Special Marriage Act है वो क्या है और क्यों important है ये जो Special Marriage Act है इसे Parliament ने 1954 के अंदर पास किया था और ये govern करता है civil marriage को यानि एक ऐसी marriage जिसे state sanction देता है rather than the religion अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर इस तरीके के issues जो होते हैं जैसे शादी, adoption, divorce, inheritance उसके लिए हर religion का अपना personal law है लेकिन जब शादी की बात आती है तो कोई भी religion ये allow नहीं करता कि दो different religion के लोग जो हैं वो आपस में शादी करें तो ये problem हो जाती है और इसलिए कई बार बहुत लोगों को forcefully conversion करना पड़ा, अपना religion convert करना पड़ा For example, शर्मिला टेगर और नवाब पटोदी मनसूर अली खान की जब शादी हुई तो शर्मिला टेगर को accept करना पड़ा Islam religion और उन्होंने अपना name change कर दिया to begum Aisha Sultana to marry him और ऐसा ही कुछ अमरिता सिंग की साथ भी हुआ था जब उन्होंने सैफ अली खान से शादी की थी In fact, येस्टरियर अक्रिस नर्गिस जो की शादी से पहले Islam religion को follow करती थी उन्होंने भी अपना धर्म change किया था, she converted to Hinduism and took the name निर्मिला दत on her marriage to सुनील दत So, ये उन शादियों के examples हैं जहाँ पे दोनों ही लोग जो हैं वो अलग-अलग religion के थे इसलिए एक spouse को अपना religion convert करना पड़ा लेकिन अगर आप special marriage act के अंदर शादी करते हो तो आपको ये सब करने की जरुवत नहीं है बिना conversion के भी आप शादी कर सकते हो और इसलिए सवरा भासकर ने special marriage act को choose किया क्योंकि दोनों ही लोग जो है different religion के थे और अपना religion convert नहीं करना चाते थे ये जो हमारा Indian system है ये दोनों तरीकी marriages को recognize करता है which is civil and religious marriage क्योंकि civil marriage तो होगे under special marriage act और religious marriage यानि वो marriage जो की personal law के अंदर होती है and this law जो Indian system है it is similar to the law in the UK's marriage act of 1949 अब ये तो हम समझ गए कि special marriage act जो है वो कितना जरूरी है और important है लेकिन इसके अंदर शादी करने के लिए आपको क्या-क्या steps जो है फुल्फिल करने पड़ेंगे वो ही हम देखते हैं ये जो act है ये सारे religions के उपर applicable है जैसे कि Hindus, Muslims, Sikh, Christian, Jains, Buddhists तो जितने भी religions हैं इंडिया के अंदर उन सभी पर ये act applicable है दो कुछ customary restrictions होते हैं कुछ चीजे हैं जो आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी before getting married जैसे तोनों ही लोग जो है वो किसी भी prohibited relationship में नहीं होने चाहिए degree of prohibition में नहीं आने चाहिए section 4 जो है वो ये बताता है कि क्या-क्या requirements आपको fulfill करनी पड़ेंगी इसके अंदर शादी करने के लिए सबसे पहला point तो ये है ये सिर्फ monogamy allow करता है जब भी आप शादी कर रहे हो आपको एक ही spouse होगा अगर आपकी कोई पहले शादी हुई है तो या तो आपको divorce देना पड़ेगा या फिर अगर आपके spouse की death हो गई है तभी आप दूसरी शादी कर सकते हो वरना नहीं कर सकते दूसरा point है valid consent तो दोनों parties जब तक consent नहीं देंगी शादी के लिए वो शादी शादी नहीं मानी जाएगी अगर by chance कोई person जो है वो mentally incapable है किसी भी तरकी की valid consent के लिए तो उस case के अंदर जो है वो शादी को जो है question mark लग जाएगा voidable हो जाएगी क्योंकि दोनों ने अपनी consent से शादी नहीं की थी third is minimum age तो अगर आपको special marriage act के अंदर शादी करनी है तो उस case के अंदर जो लड़का है वो 21 साल का होना चाहिए और जो लड़की है वो minimum 18 साल की होनी चाहिए so there is a minimum age, maximum कोई age नहीं है तो minimum age for boys it is 21 years and for girls it is 18 years so special marriage act के अंदर शादी करने के लिए आपको ये सारी conditions को fulfill करना पड़ेगा लेकिन अब procedure क्या है कैसे क्या क्या आपको steps लेने पड़ेंगे ये सारे ही steps हमें given है under section 5 of the special marriage act तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक written notice देना पड़ेगा to the marriage officer of the district जहाँ पे at least कोई भी एक spouse जो है वो रह रहा हो कोई भी एक party जो है वो रही हो for at least 30 days immediately preceding the notice यानि जब आप ये marriage का notice लगा रहे हो उससे 30 दिन पहले तक either of the party was living at that particular place और special marriage act के अंदर शादी करने के लिए parties के साथ साथ teen witnesses का होना भी जरूरी है और ये सभी लोग जो है वो sign करेंगे a declaration form before the marriage officer so once the declaration is accepted parties को जो है एक marriage certificate देया जाएगा जो की एक proof होता है कि शादी हो चुकी है basically it's a conclusive proof of the fact that the marriage under this act has been solemnized and all the formalities respecting to the signatures of the witnesses have been complied with but इसका मतलब ये नहीं है कि एक दिन आप उठे वहाँ पे गए marriage officer के पास और आपने शादी कर ली ऐसा नहीं है special marriage act के अंदर एक notice period देना होता है और वो बहुत जरूरी होता है जब तक वो आप notice period नहीं दोगे तब तक आप शादी नहीं कर सकते और ये notice period के जो पूरी कहानी है वो हमें given है अंदर section 6 of the special marriage act according to this notice की जो एक copy है it will be kept under the marriage notice book जो की inspection के लिए देखी जाएगी खोली जाएगी at all the reasonable time without a fee so जब आप ये notice देंगे marriage officer को marriage officer इस notice को publish करेगा in some conspicuous place in his office ताकि वो objections को invite कर सके यानि शादी जिस दिन करनी है जो date है उससे 30 दिन पहले ये जो notice है उसे publish किया जाएगा to invite objections यानि अगर किसी भी person को कोई भी objection है इस शादी से तो वो अपना objection जो है वो raise कर सकता है और इसके लिए जो time limit given है वो है 30 दिन इन objections का जो ground है it should be subject to the conditions which are given to us under section 4 कि किसी की age जो है वो कम है जो minimum required age है वो कम है कोई किसी ने अपनी free consent नहीं दिये इस शादी के लिए या फिर किसी का already एक living spouse है तो जो भी consideration section 4 के अंदर required है उन्ही grounds पे आप इस marriage को object कर सकते हो और अगर objection किया जाएगा तो in that case marriage officer जो है ये शादी तब तक नहीं कर सकता जब तक वो उस objection के matter के अंदर पूरी inquiry ने कर लेगा और satisfy नहीं हो जाएगा कि जो भी objection raised किया था वो false है in case अगर वो true निकलता है तो obviously शादी नहीं हो पाएगी बट अगर वो false निकलता है तो पूरी inquiry करने के बाद धंग से समझने के बाद कि objection क्यों raised किया था वो objections clarify हो गए है तो उसके बाद ही वो ये शादी करा सकते हैं So we can see कि special marriage act के अंदर शादी करने के लिए आपको बहुत सारा procedure follow करना पड़ता है और इसी procedure को follow करने के बाद आप इसके अंदर शादी कर सकते हो you will be legally valid I hope this information was helpful to all of you Please do like, share and subscribe to my channel Thank you